Hello everyone, this is Manish from before you I welcome you on on your own channel Study with Ritesh. जैसा आप सभी जानते हैं और आप सभी इंतज़ार कर रहे हैं कोई अपडेट आए counseling से रिलेटेड, कोई जानकारी हो, बट आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही लंबे समय से इंतज़ार करने के बावजूद भी कोई अपडेट नहीं आ पा रहा है और आप सभी कहीं ना कहीं परेशान हो रहे हैं, धैर्य खो रहे हैं, ठीक है। तो एक चीज़ तो स्पष्ट हो गई है कि कहीं ना कहीं बोर्ड का थोड़ा सा उदासीन बिहेवियर देखा जा सकता है जो आपके counseling है उसके प्रति। जितने भी टेक्निकल टर्मिनोलॉजी वाले counseling है, जैसे आईटीआई हो गया या फिर इंजीनियरिंग ट्रेड के जितने सारे हैं वो सारे हो चुके हैं, ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। उनका प्रोसेस, एक एक प्रोसेस मॉबअप तक सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। बट बात की जाए पैरामेडिकल या फिर BSc NURSING की, तो आप देख पा रहे हैं कि कोई भी अपडेट इसके रिगार्डिंग नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अब आपके पास सॉल्यूशन क्या बचता है? अब जैसे आप सभी परेशान हैं, कहीं ना कहीं हम सभी भी उस चीज़ को लेकर परेशान हैं और चिंतित हैं इस चीज़ को लेकर, तो सॉल्यूशन क्या है? आप जैसे धैर्य खो रहे हैं, कहीं ना कहीं हम भी उस प्रोसेस से जुड़े हुए हैं। तो हमारा अब एक छोटा सा कदम, यानी हमें एक छोटा स्टेप लेना है, जो हमें करना ये है कि यहाँ आपको कॉन्टैक्ट अस दिख रहा होगा, ठीक है, इजीली विजुअल होगा I guess. यहाँ कॉन्टैक्ट अस के ये जो दो नंबर्स दिख रहे हैं, इस नंबर पे आप अगर कांटेक्ट करने का प्रयास करते हैं किसी भी प्रकार से, ठीक है, तो ये लोग फोन उठा नहीं रहे हैं, ठीक है। मल्टीपल टाइम फोन करने के बावजूद भी कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिल रहा है। अब हमारा क्या प्रोसेस रहना चाहिए? ना कोई धरना प्रदर्शन काम आएगा, ना ये सब कुछ काम आएगा, ठीक है। ये नहीं करना है, हमें ये करना है कि हमें इस लोकेशन पे जाना है, ठीक है। अगर आप पटना में रहते हैं या फिर पटना अगर आप पहुंच सकते हैं तो इस लोकेशन पे जाके अपना रिटर्न कंप्लेन आप लोग फाइल करें, ठीक है। रिटर्न कंप्लेन इस स्थान पे जाएंगे आप, ठीक है। IAS association building, BCC board का जो ऑफिशियल रीजनल बॉडी जो बिल्डिंग है जहां पे आप जा सकते हैं और वहां जाकर आप कंप्लेन रेज कर सकते हैं, ठीक है। और अब क्योंकि मोर देन वन लाख स्टूडेंट यहाँ वेट कर रहे हैं, ठीक है, एक लाख से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे वेट कर रहे हैं, लाखों स्टूडेंट की टाइमिंग सारी अटकी पड़ी है, उनका आगे का फ्यूचर लटका पड़ा है। इस कारण से आप देख पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं कि क्या सिचुएशन है, ठीक है। दूसरी बात, हम लोग आरटीआई फाइल कर सकते हैं, जो कि हम हो सकता है फ्यूचर में करें, ठीक है। एंड हम बहुत ही जल्द ट्विटर कैंपेन के साथ आएंगे, ठीक है। वहां पे हम लोग ट्विटर पे जो इस, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं उसको टैग करेंगे, ऑफिशियल बॉडी को टैग करेंगे, Bcece बोर्ड को टैग करेंगे और इस ट्वीट्स को हम लोग मल्टीपल टाइम करेंगे ताकि उनका जो वो नींद में है वो थोड़ा सा जाग जाए। ये आवश्यक है कहीं ना कहीं। ये मजाक जैसा ही है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो आपके साथ मजाक किया जा रहा है, पर हम ऐसा उम्मीद करते हैं कि कोई भी अपडेट हो तो जल्द से जल्द आए और कोई भी एक प्रकार के सुधार या फिर इस क्षेत्र में जो भी बदलाव किए जा सकते हैं, उनके तरफ से व्यापक कदम लिए जा सकते हैं, लिए जाएं, ताकि जो स्टूडेंट्स परेशान हैं उनको कहीं ना कहीं आराम मिले, ठीक है। तो आपको ये करना है, इस नंबर पे का कोई फ़ायदा नहीं है। पहला काम और आखिरी काम यही होगा कि आप यहाँ पहुँच के कंप्लेन रेज करें, कोई धरना प्रदर्शन नहीं, कोई हंगामा नहीं, क्योंकि उससे आप कहीं ना कहीं फिर दूसरे ट्रैक पे चले जाएंगे, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आप पर स्टूडेंट्स हैं, पढ़ने लिखने वाले लोग हैं, ये काम रिटर्न फॉर्मेट में करें। एक लॉ होता है, नियम होता है, नियम कानून का पालन करते हुए आपको अपनी आवाज़ रखनी है, ठीक है। ट्विटर पे रखिए और यहाँ पे दो स्थान है जहाँ से आप अपनी मांग को रख सकते हैं, ठीक है। हम लोग बिल्कुल आपको पूरा सपोर्ट देंगे और कहीं ना कहीं आपके सपोर्ट से ही चीज़ें होंगी। ट्विटर कैंपेन से रिलेटेड जो भी फ्रेमवर्क होगा, जो भी रोड मैप होता है, हम लोग प्लान कर रहे हैं। कुछ बात ऐसी बनती है, ऑफिशियल से भी हम लोग कांटेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं। अगर वहाँ से कोई अपडेट आ जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो फिर हम लोग ट्विटर का सहारा लेंगे। ऑफ कोर्स आपकी सपोर्ट की ज़रूरत होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep patience and stay motivated. Okay, thank you.